रावत राजपूत भारतीय संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद पर पुष्कर के ग्राम गोवलिया निवासी रणजीत सिंह पवार को नियुक्त किया गया है। इस नियुक्ति के बाद पुष्कर पहुँचे रणजीत सिंह पवार ने SKV NEWS CHANNEL से खास बातचीत की और बताया कि वो हमेशा समाज के मान सम्मान और स्वाभिमान के लिए काम करेंगे। इस मौके पर पुष्कर में उनका जोरदार स्वागत भी किया गया। संगठन जगजीत सिंह बरियामाली भवानीगढ़ गोवलिया के आदेश के अनुसार समाज के मान सम्मान एवं समाज की एकता को बनाए रखने के लिए रावत राजपूत भारतीय संगठन फाउंडेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद पर रणजीत सिंह पवार को नियुक्त किया गया। पवार से एसकेवी के पुष्कर संवाददाता सीताराम गहलोत ने की खास बातचीत और उनके द्वारा समाज के उत्थान को लेकर क्या कदम उठाए जाएँगे उस पर भी की खास चर्चा।
लड़ा था। रानी पद्मावती के टाइम के अंदर भी ये इन्होंने बहुत मतलब चित्तौड़ का साथ दिया था। उसी टाइम से गोरा और बादल को रावत का।
नमस्कार साथियों, SKV NEWS के चैनल पे मैं सीताराम गहलोत आप सभी का स्वागत करता हूं। हम लोग पहुंच चुके हैं पुष्कर के निकटवर्ती ग्राम गोवलिया भवानीगढ़, जहां पर रावत राजपूत भारतीय फाउंडेशन संगठन के जो नवनियुक्त राष्ट्रीय अध्यक्ष रणजीत सिंह पवार, उनसे खास मुलाकात पर हम चर्चा करेंगे। दीपावली से पूर्व समाज के हित को देखते हुए संगठन द्वारा राष्ट्रीय अध्यक्ष पद पर इनको एक जो कार्य दिया गया है उसको किस प्रकार से ये करेंगे, उसको लेकर हम उनसे खास चर्चा करेंगे। जी, SKV NEWS पर आपका सबसे पहले स्वागत है। जिस प्रकार से आपको दीपावली से पूर्व एक बहुत ही एक अच्छा उपहार स्वरूप संगठन ने आपको एक राष्ट्रीय अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया, इसमें समाज के हित के लिए और समाज से संबंधित आप क्या-क्या विशेष कार्य करने वाले हैं और अपना परिचय देते हुए इस पर थोड़ा सा।
जी। नमस्कार साथियों, पहले तो मैं सभी संपूर्ण देशवासियों को दीपावली की हार्दिक मंगल शुभकामनाएं देता हूं। और नाम रणजीत सिंह पंवार, भवानीगढ़ गोवलिया पुष्कर के पास में निवास स्थान है अपना। और समाज के अंदर राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो दायित्व दिया है उसके लिए मैं बताना चाहता हूं कि हम भारतीय रावत राजपूत संगठन जो फाउंडेशन बनाया है वो समाज एकता व समाज के युवाओं को जागरूक और समाज की जो भी कुरीति है उसका हर ये हमने जो फाउंडेशन बनाया है।
तो जिस प्रकार से आपका जो रावत राजपूत समाज है, ये नाम किस आधार पर पड़ा है और इसकी क्या मतलब क्या महत्वपूर्ण इसका जो है योगदान है?
रावत राजपूत का मतलब ये है कि आ, मतलब ये रावत जो है ये हमारी उपाधि है। जिस नाम के आगे उपाधि लगाई जाती थी पहले, अब लेकिन अब भारत सरकार ने या राज्य सरकार ने जगह जगह इसको जाति घोषित कर दिया। जाति घोषित करना ये थोड़ा गलत हो गया था, ये जाति घोषित नहीं करना चाहिए। रावत का मतलब होता है कि जब मुगल शासन के अंदर हमारे को ये रावत की उपाधि मिली थी वीरता और बहादुरी के कारण हमारे पूर्वजों को। जब सम्राट पृथ्वीराज चौहान का युद्ध इसी रावत सरदारों ने लड़ा था, महाराणा प्रताप का युद्ध भी लड़ा था और दिवेर छापली का युद्ध लड़ा था और शेरशाह सूरी के टाइम के अंदर गिरी सुमेल का युद्ध लड़ा था और रानी पद्मावती के टाइम के अंदर भी ये लड़ा था और रानी पद्मावती के टाइम के अंदर भी ये इन्होंने बहुत मतलब चित्तौड़ का साथ दिया था। उसी टाइम से गोरा और बादल को रावत का उपाधि मिली और वील जी चौहान को रावत की उपाधि मिली। जगह जगह ये हमारे समाज के वीर सरदारों को रावत की उपाधि मिली थी। तो अब आज के टाइम में ये रावत एक जाति के नाम से जाना जाता है, इसीलिए हम रावत राजपूत कहते हैं। राजपूत हमारी जाति है, रावत हमारा पद है, उपाधि है।
तो जिस प्रकार से मतलब रावत एक जाति शब्द नहीं आना चाहिए तो और राजपूत आपका जो है एक जाति शब्द है।
जी। जी।
तो आप मतलब जो मुग़ल कालीन समय से ही आपकी जो जाति है या आपके जो समाज के जो वंशज है उनकी क्या क्या भूमिका रही उसके बारे में थोड़ा सा एक बताइए।
भूमिका ये है कि हमारा स्टेट ऑफ मेरवाड़ा जो क्षेत्र था, अजमेर मेरवाड़ा, जो नरवर से लेकर के दिवेर तक, ये हमारी एक राजधानी हुआ करती थी। इसके अंदर ना तो कभी मुगलों को हमने स्वतंत्र पूर्वक राज करने दिया और हमेशा इस इस एरिया को स्वतंत्र रखा और ना कभी भी इस यहाँ पे इस एरि, इस क्षेत्र में, इस एरिया में किसी को मुगलों द्वारा कभी आक्रमण या किसी को गुलाम बनाने दिया। हमने हमेशा ही मतलब देश और राष्ट्र हित की भावना के हिसाब से लड़ाइयाँ लड़ी है और बड़े बड़े राजा महाराजाओं का सहयोग किया है समय समय पे। महाराणा प्रताप का भी सहयोग किया है, सम्राट पृथ्वीराज चौहान का भी सहयोग किया है, मारवाड़ के कई शासकों का सहयोग किया है।
तो आपने मतलब जिस प्रकार से आपके जो वंशजों ने राजा महाराजों का भी काफ़ी सहयोग किया है तो आज के जो युग के अंदर है अभी आप समाज के हित के लिए क्या क्या करने वाले हैं आगे? क्योंकि आपको जो है संगठन ने एक एक राष्ट्रीय अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया है तो उसमें आप समाज के हित में क्या क्या करने वाले हैं?
समाज के हित में एक तो संपूर्ण समाज की एकता, भारत में जहाँ पर भी हमारे रावत राजपूत सरदार रहते हैं सबको एक सूत्र में लाएँगे, एक छत्र के नीचे बिठाएँगे। ये हमारी संपूर्ण एकता है, क्योंकि आज हमारे समाज में जगह जगह बंटवारा हो चुका है। उस बंटवारे को ख़त्म करते हुए सबको एक जाजम पे बिठाना चाहते हैं। मेन बात तो ये है। उसके बाद लोगों को रोज़गार की तरफ ले जाएँगे। कई सरकार की स्कीमें हैं जो गाँवों तक पहुँचती नहीं है, उसको गाँव ढाणी तक सब जगह पहुँचाएँगे और हर युवा को रोज़गार दिलवाने की कोशिश करेंगे।
तो अभी जिस प्रकार से शिक्षा क्षेत्र को भी लेकर जो है काफ़ी हर वर्ग जो है इसमें एक अपना महत्वपूर्ण योग
यहाँ पर भी हमारे रावत राजपूत सरदार रहते हैं, सबको एक सूत्र में लाएँगे, एक छत्र के नीचे बिठाएँगे। ये हमारी संपूर्ण एकता है, क्योंकि आज हमारे समाज में जगह जगह बंटवारा हो चुका है। उस बंटवारे को ख़त्म करते हुए सबको एक जाजम पे बिठाना चाहते हैं। मेन बात तो ये है। उसके बाद लोगों को रोज़गार की तरफ ले जाएँगे। कई सरकार की स्कीमें हैं जो गाँवों तक पहुँचती नहीं है, उसको गाँव ढाणी तक सब जगह पहुँचाएँगे और हर युवा को रोज़गार दिलवाने की कोशिश करेंगे।
तो अभी जिस प्रकार से शिक्षा क्षेत्र को भी लेकर जो है काफ़ी हर वर्ग जो है इसमें एक अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। आप शिक्षा को लेकर किस प्रकार आप आगे कदम बढ़ाएँगे?
शिक्षा को लेकर यह है कि जहाँ पर विद्यालय की जहाँ मतलब व्यवस्था नहीं होगी वहाँ पे व्यवस्था करवाएँगे, कोशिश करेंगे, सरकार को अवगत करवाएँगे और जहाँ कोई पढ़ा लिखा भाई है उसको वहाँ पे वो जैसे ट्यूशन के रूप पे विद्यालय खुलवाने की कोशिश करेंगे, भाई आप यहाँ यहाँ के बच्चों को पढ़ाओ और जहाँ पे मतलब किसी भाई को कोई संसाधन व्यवस्थित करवा करके स्कूल ज़्यादा दूर पड़ रही है तो स्कूल तक बच्चे बच्चे लोगों को पहुँचाने की कार्य करवाएँगे सब। और समाज का जो है ये शिक्षा शिक्षा तो संपूर्ण पहले ही होना चाहिए। मतलब जब तक समाज शिक्षित नहीं होगी तब तक बेरोज़गारी भी ख़त्म नहीं होगी।
तो जिस प्रकार से आपने सुना, ये थे रावत राजपूत भारतीय संगठन की ओर से राष्ट्रीय अध्यक्ष रंजीत सिंह पवार, जिन्होंने शिक्षा को लेकर भी एक बहुत अच्छी बात कही है कि अगर शिक्षित रहेंगे तभी एक समाज का विकास हो पाएगा और आज के समय में अगर शिक्षित नारी, शिक्षित वर्ग होगा तो हर चीज़ को आगे बढ़ाया जा सकता है।